Friends, good evening and welcome to YouTube channel EDUCATION NIKETAN. जब से 67 BPSC PAPER LEAK के मामले में डीएसपी रंजीत रजक की गिरफ्तारी हुई है, तब से कुछ बड़े खुलासे सामने आए हैं और इस बार जो खुलासा सामने आया है वो चौंकाने वाला है। रंजीत रजक ने गलत तरीके से अपने बहनोई को भी डीएसपी बनाया था बीपीएससी की परीक्षा को पास कराकर। अगर सूत्रों की माने तो रंजीत रजक ने पहले एक व्यक्ति को बीपीएससी की परीक्षा में पास कराया, जिसके बाद उन्हें डीएसपी का पद मिला और उस परीक्षा में उनकी जो रैंक थी वो नाइन्थ थी, यानी बिहार भर में उनकी जो रैंक आई थी वो नाइन्थ आई थी। मुख्य परीक्षा में उन्हें 1200 में 886 अंक मिले थे। आप समझ सकते हैं कि परसेंटेज कितना अधिक प्राप्त हुआ था उन्हें मुख्य परीक्षा में, जबकि इंटरव्यू में उन्हें मात्र 33% के करीब अंक ही प्राप्त हुए थे, 150 में 49 अंक प्राप्त हुए थे। ईओयू की जांच के दायरे में उनके बहनोई की भी नौकरी सामने आ गई है। इससे एक चीज़ तो खुलकर सामने आ गई है कि बीपीएससी में प्रीलिम्स के साथ मुख्य परीक्षा में भी धांधली हो रही थी, इस संभावना से इनकार नहीं किया जा सकता है। यानी कि वैसे अभ्यर्थी जो कह रहे थे कि उनका मुख्य परीक्षा काफ़ी अच्छा गया है, इसके बाद भी उन्हें इंटरव्यू कॉल नहीं हुआ, तो हो सकता है कि उनकी बातों में कुछ हद तक सच्चाई हो। एक चीज़ और सामने आ रही है कि रंजीत रजक से पूछताछ जो चल रही है उसमें कुछ और भी बड़े नाम सामने आ सकते हैं, जिनकी की पुख्ता जानकारी मिलने के बाद भी उनके नाम का खुलासा ईओयू के द्वारा किया जाएगा। यानी कि बिहार में रंजीत डॉन की कमी नहीं है। एक रंजीत डॉन को गिरफ्तार किया जाता है तो दूसरा रंजीत डॉन पैदा हो जाता है। और भी कितने रंजीत डॉन इस मामले में संदिग्ध हैं, यह बताना बेहद मुश्किल है। वो जांच जब अपनी अंतिम प्रक्रिया में खत्म होगी तभी पता चल पाएगा कि और कितने रंजीत डॉन अभी इस प्रक्रिया में शामिल होंगे।